Hello friends, welcome back. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ के महत्वपूर्ण जो हिस्ट्री से प्रश्न पूछे जाते हैं उन सभी प्रश्नों को इसमें हम देखने वाले हैं, जो बार बार रिपीट हुए हैं और CG Vyapam में पूछे गए हैं। उन सभी क्वेश्चनों के एक साथ हम इसमें देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ की राजस्व व्यवस्था में सुधार हेतु मेजर एग्न्यू ने निम्नलिखित में से किन कर्मचारियों को नियुक्त किया था? इसका राइट ऑप्शन आपको बताना है। बरार पांडे, पोतदार, आमिल और अमीन। कितने क्वेश्चनों को आप सही कर पाते हैं मेरे साथ आप लोग टेस्ट लगाते चलिएगा और इसके आधार पर आप देख पाएंगे कि कितने क्वेश्चनों को आप सही कर पा रहे हैं। छत्तीसगढ़ की राजस्व व्यवस्था में सुधार हेतु मेजर एग्न्यू ने निम्नलिखित किन कर्मचारियों की नियुक्ति किया था? इसमें आपको ऑप्शन दिया हुआ है बरार पांडे, पोतदार, आमिल और इसके बाद है आपका अमीन। ठीक है, तीन चारों में से आपको राइट ऑप्शन का देखना है कि इसका राइट ऑप्शन क्या हो सकता है। तो फर्स्ट का करेक्ट ऑप्शन सी होगा इसका राइट ऑप्शन, यानी कि बरार पांडे, पोतदार और इसमें अमीन, ये तीन पोस्ट की उन्होंने क्या की थी, नियुक्ति किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी छत्तीसगढ़ में ब्रिटिश काल का जनजातीय विद्रोह या उसका नेता सम्मिलित है? इसमें बताना है कि कौन सा सम्मिलित है। दूसरा का ऑप्शन आपके पास है, बस्तर का कोई विद्रोह कब हुआ था, मुरिया विद्रोह, इसमें से उसके जनजातीय विद्रोह और नेता दोनों को सम्मिलित करना है। ठीक है, तो दूसरा का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। बस्तर का मुरिया विद्रोह अठारह सौ छिहत्तर में झाड़ा सिरा के द्वारा हुआ था, केवल मात्र यही करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ की करद रियासतों को भारतीय संघ में संविलियन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो भारतीय संविधान में जब शामिल किया जाता था तो इसमें लिखा है कि संविलियन की प्रक्रिया एक जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को पूर्ण हुई। संविलियन में पंडित रविशंकर शुक्ल का महत्वपूर्ण योगदान था। संविलियन सरदार पटेल के मार्गदर्शन में संपन्न हुआ। बस्तर रियासत को इस संविलियन में शामिल नहीं किया गया था। तो ऑप्शन डी इसमें क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, क्योंकि बस्तर को भी शामिल कर लिया गया था। नेक्स्ट है, खरौद के लक्ष्मणेश्वर मंदिर के गर्भगृह में किसकी स्थापना है? तो लक्ष्मणेश्वर जो मंदिर है उसमें किनका जो है, किस भगवान का प्रतिमा वहाँ पर है, या कह सकते हैं कि गर्भगृह में उनकी स्थापना हुआ है, तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट होगा, यानी शिवलिंग का स्थापना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन से कथन सही हैं? बीस दिसंबर उन्नीस सौ बीस को महात्मा गांधी का छत्तीसगढ़ में रायपुर में आगमन हुआ।
21 दिसंबर को वे धमतरी पहुंचे और वहां एक जनसभा को संबोधित किया। रायपुर में उन्होंने आनंद समाज वाचनालय में महिलाओं की सभा को संबोधित किया। तो कौन सा कथन इसमें सही है आपको देखकर बताना है। महात्मा गांधी के संबंध में कौन सा कथन सही है, जिसमें राइट ऑप्शन हो जाएगा तीनों कथन सही है, क्योंकि महात्मा गांधी 20 दिसंबर 1920 को छत्तीसगढ़ में आए हुए थे। 21 दिसंबर को धमतरी में पहुंचे और वहां पर जनसभा को संबोधित किया। रायपुर में उन्होंने आनंद समाज वाचनालय में महिलाओं को भी संबोधित किए थे। नेक्स्ट है, जुलाई 1946 में भारत की संविधान सभा के लिए छत्तीसगढ़ खालसा से निम्नलिखित में कौन से नेता चुने गए थे? तो जुलाई 1946 में संविधान सभा का गठन हुआ था, जिसके अंतर्गत छत्तीसगढ़ से कौन-कौन से नेता चुने गए थे उनका नाम आपको बताना है। इसका राइट ऑप्शन होगा रविशंकर शुक्ल, घनश्याम सिंह गुप्त और ठाकुर छेदीलाल। ये तीन नेता चुने गए थे 1946 में भारतीय संविधान सभा के लिए छत्तीसगढ़ से। किशोरी मोहन त्रिपाठी इसमें शामिल नहीं थे। नेक्स्ट है कि नागपुर के भोसला वंश के निम्नलिखित में कौन से व्यक्ति जो सत्रह सौ छप्पन से अठारह सौ ग्यारह तक छत्तीसगढ़ के शासक रहे, इसमें नागपुर भोसला वंश के इसमें पूछा गया है सत्रह सौ छप्पन से अठारह सौ ग्यारह तक छत्तीसगढ़ के शासक रहे थे, तो इसका राइट ऑप्शन बी हो जाएगा बिम्बा जी, चिमड़ा जी और बेंको जी। मुधो जी इसमें शामिल नहीं थे। नेक्स्ट है निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो एट का इसका राइट ऑप्शन बताना है। छत्तीसगढ़ को अठारह सौ बासठ में मध्य प्रदेश का एक संभाग बनाया गया। छत्तीसगढ़ के प्रत्येक जिले में डिप्टी कमिश्नर नियुक्त किए गए। छत्तीसगढ़ के समस्त जमींदारों का कर्ज राज्य का दर्जा दिया गया। एट का राइट ऑप्शन बी होगा, एक और दो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। यानी कि छत्तीसगढ़ को अठारह सौ बासठ में मध्य प्रांत के एक संभाग बनाया गया। छत्तीसगढ़ के प्रत्येक जिले में डिप्टी कमिश्नर नियुक्त किए गए। छत्तीसगढ़ के समस्त जमींदारों को कर्ज राज्य का दर्जा दिया गया, तो ये गलत है। इस प्रकार से ऑप्शन बी करेक्ट होगा। निम्नलिखित कथन को पढ़िए और इसमें बताना है आपको। तो ब्रिटिश संरक्षण काल के छत्तीसगढ़ का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय हो गया और छत्तीसगढ़ के प्रशासन के लिए ब्रिटिश सुपरिटेंडेंट की नियुक्ति की गई। और इसमें पूछा गया था कि सुपरिटेंडेंट की नागपुर में रेजिस्टेंट के अधीन कार्य करना पड़ा था, इसके अंतर्गत कौन सा कार्य होगा? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा, यानी कि दो और तीन इसमें करेक्ट है। यानी कि सुपरिटेंडेंट को नागपुर से रेसिडेंट के अधीन कार्य करना पड़ता था, ये कथन बिल्कुल करेक्ट है। और दूसरा कथन सही है, छत्तीसगढ़ के प्रशासन के लिए ब्रिटिश सुपरिटेंडेंट की नियुक्ति की गई थी और इसमें दिया गया था कि ब्रिटिश संरक्षण काल में छत्तीसगढ़ ब्रिटिश में विलय हो गया था, तो गलत है। नेक्स्ट है, प्राचीन छत्तीसगढ़ के पांडु वंश के निम्नलिखित किस शासक ने मौखरी राजकुमारी वास्टा से विवाह किया था? तो प्राचीन छत्तीसगढ़ के पांडु वंश के निम्नलिखित में किस शासक ने मौखरी राजकुमारी वास्टा से विवाह किया था?
तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा सी, यानी हर्षगुप्त ने। हर्षगुप्त ने क्या होता है, मौखरी राजकुमारी वास्टा से क्या किया था, विवाह किया था। अठारह सौ चौवन के पश्चात छत्तीसगढ़ के निम्नलिखित में से किन तावदारियों के निर्माण के लिए किया गया था, इसका राइट ऑप्शन बताना है। सिहावा, लोरमी, खलारी और क्या होता है, संचारी। इलेवन का करेक्ट ऑप्शन डी होगा, यानी कि सिहावा, खलारी और संचारी को तावदारियों के अंतर्गत क्या किया गया था, निर्माण किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथनों को पढ़िए। समुद्रगुप्त की प्रयाग परिस्थिति में छत्तीसगढ़ को कौशल कहा गया है। समुद्रगुप्त ने अपने दक्षिणी अभियान में कौशल के राजा महेंद्र को पराजित किया था। उसने इस राज्य को अपने साम्राज्य में सम्मिलित कर लिया था। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? इसका करेक्ट ऑप्शन बी ऑप्शन होगा, एक और दो इसमें सही है। उसने साम्राज्य को सम्मिलित नहीं किया था, वो साम्राज्य को लौटा दिया था। सूची वन में प्राचीन छत्तीसगढ़ के राजवंश को यहाँ पर मिलाना है। इसमें दिया हुआ है कि नलवंश, सरपुरीय, पांडु और सोमवंश है। तो थर्टीन का इसका करेक्ट ऑप्शन होगा बी ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा, यानी कि नलवंश जो है आपका स्कंद से संबंधित है। सर्वपूर्वे जो है इसका राइट ऑप्शन होगा सर्वपूर्व सुखदेव राज होगा, और पांडु का तीवरदेव होगा, और सोम का शिवगुप्त होगा। तो इस प्रकार से ऑप्शन मिलाने के लिए भी आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी छत्तीसगढ़ में अठारह सौ सत्तावन के विप्लव का नायक उसका क्षेत्र सम्मिलित नहीं है? तो नारायण सिंह सोनाखान, कल्याण सिंह उदयपुर, सुरेंद्र साय संबलपुर और बलराम सिंह बस्तर। तो इसमें पूछा गया कौन सा सम्मिलित नहीं है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा। बलराम सिंह जो है बस्तर में नहीं, गलत है, ये सही नहीं है। निम्नलिखित में कौन सी गुफा पाषाण कालीन शैलचित्रों के लिए प्रसिद्ध है? तो पाषाणकालीन शैलचित्र कहाँ पर अधिक मात्रा में मिले हुए हैं? तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा बी ऑप्शन होगा, सिंघनपुर की गुफा जो है पाषाण काल के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छत्तीसगढ़ मित्र छत्तीसगढ़ का प्रकाशित होने वाला पहला अखबार था जो कि उन्नीस सौ में प्रकाशित हुआ था, इससे प्रारंभ किसने किया था? तो छत्तीसगढ़ के मित्र सभी लोग जानते हो कि माधवराव सप्रे जी द्वारा प्रकाशित हुआ था। नेक्स्ट है प्राचीन छत्तीसगढ़ के पांडु वंश के निम्नलिखित शासक ने मौखरी राजकुमारी वास्टा से विवाह किया था। वही क्वेश्चन है, हर्षगुप्त ने किया था। और निम्नलिखित में कौन सा छत्तीसगढ़ के कलचुरी राजवंश के संस्थापक थे? तो कलचुरी राजवंश के संस्थापक किन्हें माना जाता है? एटीन का इसका करेक्ट ऑप्शन होगा बी ऑप्शन, यानी कि कलिंग राज को कलचुरी का जो है संस्थापक माना जाता है। रायपुर के मोती बाग का पुराना नाम क्या था? तो रायपुर के मोती बाग का पुराना नाम क्या था? इसका राइट ऑप्शन डी हो जाएगा, विक्टोरिया बाग के नाम से जाना जाता है। निम्नलिखित में कौन सी जोड़ी छत्तीसगढ़ में उन्नीस सौ तीस में हुए जंगल सत्याग्रह पर तथा उनके नेता सुमिलित हैं, सुमिलित हैं इसमें पूछा गया है। बीस का इसका करेक्ट ऑप्शन होगा आपका सी ऑप्शन सही होगा। तमोरा जो है महासमुंद में सत्याग्रह हुआ था। तमोरा सत्याग्रह में शंकर राव गनोद वाले, शंकर राव गनोद वाले केवल इसमें ये राइट है, बाकी सब गलत है। सर्वपुरीय अमर्त्य कुल के शासक किस धर्म का पालन करते थे? सर्वपुरीय जो थे वह किस धर्म के उपासक थे? सर्वपुरीय राइट ऑप्शन होगा वैष्णो धर्म के उपासक थे। राजा अपीलक किस राजवंश के शासक थे? तो राजा अपीलक जो थे सातवाहन वंश के शासक थे। भोसला राज्य पर ब्रिटिश संरक्षण की अवधि में किसे छत्तीसगढ़ का अधीक्षक नियुक्त किया गया था? तो भोसला राज्य पर ब्रिटिश संरक्षण की अवधि में सर्वप्रथम जो है छत्तीसगढ़ का जो है इसमें छत्तीसगढ़ अधीक्षक नियुक्त किया गया था। तो इसका राइट ऑप्शन डी होगा, कैप्टन इलियट को नियुक्त किया गया था, जो है सो खत्म हो गया। फिर इसी प्रकार के महत्वपूर्ण वीडियो के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट में। जय हिंद। इसी प्रकार की जानकारी के लिए हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर भी आप सर्च कर सकते हैं, जहां पर आपको महत्वपूर्ण जानकारी देने की हम कोशिश करते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टेलीग्राम आप सर्च करना है MK KNOWLEDGE GROUP, जहां पर आपको महत्वपूर्ण सूचनाएं और जॉब से संबंधित तमाम जानकारी भी आपको देते हैं। और भी इसके संबंधित जितने भी पोस्ट CG Vyapam द्वारा जारी की जाते हैं उन सभी की सूचनाएं भी आपको वहां पर मिलती हैं। तो निश्चित रूप से आप शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि इस प्रकार के महत्वपूर्ण वीडियो आपके समक्ष हम लाते रहें। जय हिंद।